सतना शिरी वाहे गुरु साहिब जीयो खात खर्चत बिलचत रहे तूटना जाहे पंडार हर हर जपत अनेक जन नानक नाहे सुमार परम सनमानियो गुरु गुरु खाल्सा सासंगजी वाहे गुरु जी का खाल्सा वाहे गुरु जी की फटे चल रहे लड़ी बार परसंग ताने टान शिरी गुरु गोभन सिंग साहब जी महराँ जी दे अध्याई जुताली में विच आज अपां सहभ जादा जुजार सिंग अते सहभ जादा जोरावर सिंग दे जानम दा परसंग सर्वन करांगे आउ बड़े प्रेम नार एना परसंगानों सर्वन करिए नदाण दी फते प्राप्त करके गुरुजी ने बड़ा अनाधतार्न कीता ते फिर शिरी गुर तेग भादर जी देस पुतर शिरी अनांधपुर सहावेच परवेश कर गए गुरुजी दा आउना सुनके नगर दे लोग देल वेच बहुत परसंग होए गुरुजी नो अगे होके लैन वास्ते बड़े आदर नाड आके मिले नगर विच अनेग प्रकार दे मंगलां दी रचना कर दे सन अते फुलां दी वर्खा कर रही सन कई दिन बितन तों बार माता जीतो जीनू गुरुजी ने विशाल सने मर होके खड़े होया नू वेख्या मान विच कामना सहित जानके उस समय बोले कारवाण दा की हाल है आप जीदी की अभी लाशा है आपना मनौरत दसो होन जो भी चौन्दे हो जिस वास्ते आए हो ते होन लाश सहित खड़े हो माता जीतो जीने हाथ जोड़के बंदना करके कहा हे प्रभू अंतरजामी जी तुसी जगत गुरु हो ते सब दे दिलानिया जान दे हो चारे चकानिया संकता चेत वे जोवी चौनिया हन समुन्दन दे आंत तक जिन्नी भी तरती है सारे तो अड़े चर्ना नो पूई दे हन बिनास पुत्तर दे अनाद नहीं है कारसोन समान है पुत्तर जे में दिवेदा परकाश होंदा है इस तरह बुद्धिवान केंदे हन सूरज देन समें परकाश करदा है ता सारा जग सुख पोंदा है राददा दी बक्चांद है हनेरे अते दोखनों दूर करदा है किरपाने धान गुरुजी ने कहा सिक संतां दी सेवा करो ते अहंकार शड़ के कई परकार दे पोजन देो सात संगत पासों सब कामनावा पूरियां हो जान गिया दो लोकां दे अनद प्राप्त करोगे जे खुशी नाग सेवा करोगे एस उनके गुरुजी दा हुकम मनलेया ते नमसकार करके चले गए पोजन वास्ते बहुत परकार दी त्यारी करवाई जेडे वी संत सिक गुरुजी दे पास आके रेंदेसन ओनानु पोजन चकाके त्रेप्त करदेसन ते मन विट्स पुत्तर दी कामना तरके सात गुरुजी नू परसन करदेसन नेत नमी सेक संगत मगवा के ओना दे चर्नतों देसन ते हाथ वेच पका लाके ओनानू सुख देन वास्ते हवा चाल देसां एस परकार दी माता जीतो जी ने बहुत सेवा किती सारे सुखानू देन वाले सत्गुर जी एहे वेख के बहुत ही प्रसान होई कुझी ही दिना बाद माता जीतो जी दी ओनाने कामना पूरी किती मादा जीतो जी गर्बतार्ण करके बहुत परसान हुय पती देवदी सेवा सफल होई इस परकार परसान चेत रहके नौ महीने पुरे हो गए परवार बहुत परसान हुया पुत्तर सहथ इंतियार करद्या पारी उत्सव हुया चेत सुधी सत्मी थेतनो मंगलवार आया स्तारां सो संताली सम्वतनू अनांदशा आ गया पले लगन ते उच्चे ग्रह सहत सोख पाके स्पुत्तर दा जनम हया बहुत दीप माला किती गई बहुत मांगते सोंद्यां ही दान लेयान वासते दोड़े आये द्रवाजे उते वडिपी इल्ला गई ते मांगते बहुत तान पा रहे सान सोटी वांश दी सारी रिती कैके करवाई गई नदाउन दी दूसरी जांग वेच गुरु जी विजय प्राप्त करके आये सान फिर दूसरे स्पुतर दा जनम होया ते बहुत वाजे वजय गुरु जी ने फिर स्पुतर दा नाम रखन बारे विचार कीती फिर गुरु जी ने अपने स्पुतर दा नाम जुज आर सिंग रख्या जेडा सुखा दे कारवेच परसिद हो गया जुजार सिंग नाम तरके परवार बहुत परसान होया ओदर सहभजादा अजीज सिंग जी खेड़ देसान ता आउना दे पाई होई ग्याने खड़क देसान साथगुर जी दे कारविच दो सहभजाद्यानों माता गुजरी जी चेत वेच परसान होके वेख दे सान। गुरु जी दे दोमेस पुत्रा दे संगता दर्शन करनते बंदना कर दिया सान। हस दे हसों दे लीला कर दे सान। नाल दे दास अनेक तरा नाल सतकार कर दे सान। शीरी अनांदपुर साहब वेच जेड़े भी मनुख बेमुख होंदे सन और गुरुजी दी महिमानू नहीं जान दे सन हिरदे वेच डार तार के गवार पैड़ी मात तार्न कर दे सी ते शैर नू छड़के पाज जान दे सन जेड़े शिरी अननपुर साहमनों छड़के चले गई सन ओनानों सब थामाते दुखी प्राप्त होया किसे ने भी ओना दा सनमान ना किता और पुखे प्यासे रहके बहुत दुखी होय जेड़े शेर तो पाज़ गई सन और पुखे मरदे दुबारा आगे देन प्रती देन गुरुजी दा बहुत बहुत परताव वदा गया ते गुरुजी दे दोशियां दा नाश हो गया इस परकार गुरुजी ने अपने तेज नू टकाया सारे राजयां दे मान वेच डारुत पन होया सिक संगत सदा बहुत वद्धी जंदी सी सात्गुर्जी दे ओ सुखदायक दर्शन करदेशन जिस प्रकार माता जीतो जी सात संग्दी सेवा करदेशन ओस प्रकार ही सिख संगतनू वड़ी पावनातार के पोजन बस्तर दिन्देशन मिठे लून वाले खटे स्वात सहत बने होई जावल सबजी सहत दिन्देशन वेच मेवे पाके पवित्र करदेशन फिर आई होई सिख संगतनू पोजन शकोंदेशन आपने चेत वेच गुरुजी दी परसनता चोंदेशन ते सदा आपने मांदी गतीनों सनेमर रखदेशन नंग्यानों वेख के वस्तर दिन्देशन एस तरां सेख संगतना दी सेवा करदेशन गुरुजी दी मूर्ती सदा हरदेवेच द्रेड तोर ते वस्दी सी देन रात साथगुर जी नाल प्रेम वद्या सी गुरु जी दे दर्शना दी लाल सा बहुत रिंदी सी ते माता जी सेवा कर दे किसे प्रकार आलस नहीं सी कर दे गुरु जी माता जी दी सेवा ते बहुत खोशुंदे सन ते ओना ते बक्षिशां कर दे सन गुरु जी ने माता जीतो जी दी दूसरे स्पुत्र वास्ते कामना जानी ते माता जीतो जीनू बहुत प्रसनता बक्षी ते उस समय ओना दा मनोरत सफल कर दता माता जीतो जी दूसरी वार गरबती हो गए ते उना ने मन विच उत्तम अनन्ध तार्न कीता सहबजादा जुजार सिंग बड़े संदर शोब दे सन पैरादे बल पाके खेड़े फिर दे सन जवाहर जड़े जड़व गैने बोंदे सन जाद वेड़े विच दोड़ दे सन तां गैने चंगी तरां शब्द कर दे सन दूसरे सहबजादे अजी सेंग जी खेड़े फिर दे सन दास दासियानों नाल रख दे सन कदी कदी दोमे परामिल के खेड़े सन सारा स्रीर सुन्दरता पर पूर सी एक दिलावर खांप ठांड सी ओ पंच हजारी ओदे वड़ा सी गुरु जी दे जासनों सुनके ओ बरदा चारा सूर पीरांदी सेना लेके जाओ ते लड़ाई करके अनांदपुर नों मार लो जे ओह बहुत तान देन तान लेके ओस समय छड़के आजयाओ नई ता पारियोद करो अपने पिता पासों सुनके खांजादा त्यार हो गया उसने अपनी सेना विच बहुत गोड़ी ब दिलावरखा वड़ी सेना लेके आया केंदा सी सारे पहाड़ी राजापसों तान लेना है गुरुजी वल पहला अपने पुत्तर नों पे जया एदरों पाव गुरुजी वलों सारा अन्दे जोर दा पता लग जाएगा इस परकार देलवे छंकार ता रनकीता अपने पुत अनादपुर जाके रास में लड़ाई करो, सारे एको बार हमला करो, एसला करके पठाण पुत्र महान सेना लेके कोड़ेते स्वार हो गया, नदी तो पार उसदा डेरा सी रात पै गई ता बहुत हनेरा चागया, दोग कडियां जाद भीतियां जानियां, त्रों थी फिर सारी सेना त्यार कर ली, चलके नदी दे किनारे आ गया, ठांड होन करके हाथ पैठार गय, कोई मनुख वेक के अनादपुर आया, ते उत्थे पहुँझ गया, जित्थे गुरु जी दे द्रवाजा शोब रहा सी, उत्थो एक आलम गुरु जी दे पास गया, ते जाके चर्न बं सेना दे हन, सारे नदी दे पार खड़े हन, आपने सूर्वीरा नुँ हुकम देओ, तांके हो युद कर नवासते सुचेत हो जान, सादगुरु जी ने त्रोंत मोक्तों फुर्माया, कोई मनुख नु पेज के सारे नु जगा देओ, रंजीत नगारा वजा के सारी फौज त्यार हो गई, ते मुखी योदे सब चल पे, शीर गुरु जी ने एक होर मनुख नु पे जया, ते सारी सैना नु समझाया, दुष्टा नु अगे चल के रोको, गोडियां मारो, ते जंग वड़े सांते मचाओ, पावशारों बार दूर अगे चले जाओ, एक ठंड़ दा समा सी, ते वड़ा पाला पे रहा सी, जाल दे पास खड़े वेरी, पिंगलियां माग हो रहे सन, ओना दे हाथ पैर सुन होके, बे जान होगे सन, शस्तर उठा के हथां विच फ़ड नहीं सकदे सन, दूसरा गुरु जी दे दालदा वड़ा शोर मचा सी, इके वार वड़ा जोर पै गया, पैपित हो के, जे तो हुंदी ना समझी, फजूल विच सारे न नुकसान हो जाएगा, दिलावर खादे पुत्र पास, इस तरहां डार के सला देन वास्ति बोले, गुरु जी नल जंक करना चंगा नहीं, होन इंज पता लगदा है के होन मरना पवेगा, पाले फजूल विच क्यों प्राण देंदे हो, ओद्रो महान से ना पोंच गई है, जेड़े बड़ी उची-उची पुकार रहे हैं, कौन जानदा है के ओना दी गिंटी किन्ने हजार है, साड़े हथ्यार खोलेंगे, जे सामना करोगे ता मार लेंगे, ते नो फिर सारे न जान ग पाया, ते आपने पैरानू जाल वेच ना पाया, गुरुजी दे बड़े परताबनू समझेया, लड़ाई छाड़ दती के जेतदी कोई आस नहीं है, शस्तर चलोन तो बगैर ही, हिरना वांग ड्राकल बनगे, महामूरक कायर, हिरना वांग पाज चले, गुरुजी जंग जाद आप ओन गे, तां दसो ऐसा केड़ा योदा है, जड़ा बीरता तार के खड़ा रहे, तिखे तीर शड़ के सानू जेत लेंगे, तुरकां दे सूर में इसतर डर्दे होए, सारे पज गए, खाना दी सवा विच एक हुसैन नामदा गुलाम रेंदा सी, ओ दिलावर गारे वजा के चल पया, शिरी अनंद पुर साह विच, शिरी गुरुजी विशाल अनंद विच रह रहे सन, जाद पठान पुत्तर ने, पाव दिलावर दे पुत्तर, बड़ा उच्ची हो रया महांशोर सुनया सी, तां ओह कायर होके, पलान पेंड विच पज गया सी, दू अगाउं लेंड गये सन, जादे सुनया के पठान पाजगे हन, ताद महान विजे प्राप्त किती, ते नगारे वजा के जेत दा अनंद लेया, बहुत बंदूका शडियां, जिना दी वाज, बहुत दूर दूर तक गई, फिर सारे बहुत गाजिदे होए, शिरी अनंद लाम, सैना जोड के आ रहा है, जिस दा नाम हुसान है ते उसने अपने वड़े परता अपनू जणाया है, पहला चल के अवान पेंड लोटेया, कोई भी सामनी ना होया, ता जंक करके सब नो कुटेया, पेंड दे सारे कराना समान खोलेया, बहुत हंकार करके अपनी ताकत जणाया फिर डड़ वालीयनु जुद करके जित्या फिर हुसैनी पैड़ी निती करके जुलम करन लगा कई पहाडी राजे मेल वास्ते पास होंदे सन सारे पासो तन लाके दंड वसूल करता सी कई पहाडी राजें दे पुत्तर कैद की ते बहुत तन देओ गे ता ते पीमचंद कहलूरिया उसनो वड़ा ताकतवार समझ के उपहार दे दे के मिले विशाल दून दे विच प्रवेश करके बहुत लोटमार कीती सारे कायर बहुत डर गए ते किसने भी जंगना कीती बहुत आनाज खोखो के स्याना विच वणड दता पर हिर दे विच पूर बिना इर्खा करंदे वी कईया नाड उपदर किते किसे वी पहाड़िया नू ओनानू मारन लेक रोध ना आया अनेका ही हाथ वेच उपहार लेके उसनो आके हाथ जोड के मिले कई पाज़ान दे सान ते कई बेंती करके पेटा लेके मिल दे सान इस परकार उस दून वेच बहुत जोर पाया हिर दे वेच भी लाशा करदा सी होन शीरी अनंदपुर साहब वाल चलांगा राजा किरपाल का टोची आते पीमचंद ए जोवी ओना नाल मेल करदा सी उसनो आदर नाल पास रख दे ते गुरु जी नल चगड़े दी गल दस देहन सारी सेना इकठी करके गुरु जी दे पास होना चौदा है संग अरशनाल बड़ा युद करना चौदा है कहनदा है जेत लमागा जा मारे जामागा सैना दा बहुत बड़ा जोर देयांगा जे आके मिल पैनगे तां बहुत तान लमागा दिलावर खाने अपना पुतर पे जैसी जीना तो मूरक ड जाना बनदा नहीं है इस तरह गेंड़ गेंड़ के माने विच त्यारी करदा सी प्रती दन बहुत दाले कठा करदा सी पर आउना दिया सारी इंस किमा फेल होगी है गुरु जी अगे किसे दिये कना चली इस परकार शीरिय नांदपुर साहब दी कथा होई दिवान नांद बड़ी द्रिड़ता कर रहा सी सारी सेनाई कठी करके रख ली कोड़या ते सवार होके चारे पासे फिर दे सन एना ने गुरु जी नल कई योद गीते इस योद बारे सारा हाल गुर्गोविन सिंग जीने बचेतर नाटक विच लिख लिखया है गुरु जी दे सत सवार भी नाल लड़ रहे सन जीना विच संग्तिया सिंग रणखेतर विच हीद हो गया हुसैनी ने वड़ा योद कीता लड़दा होया उथी मारया गया फिर बलवान किरपाल कटोचिया जिसने वड़ा उदम कीता उसनों भी रणखेतर विच मार लेया जिस दा किरपान नाल सेर कड देता हुसैनी तो वकरे एह तेन सूरबीर सरदार राजा किरपाल हिम्मत अते किम्मत जाद मारे गए ताद किरपाल के टोचियों नो मर्या वेके गोपाल ने परसन होके विशाल जित पराप्त की थी फिर फते दा नगारा बहुत उची वाज उठया वैरी दा दल बेन मारें ह पाच लिया साथगुर जी उते वैरी चड़ के ओना चोंदा सी ते शीरी अनांदपुर साहब नू छड़ वोना चोंदा सी बहुत वड़ा लशकरी कठा करके लिया इसन करता पुरख ने ओना नू त्रौंथ ही मार दता इस परकार वैरीयां ते जित प्राप्त करके कल की त पाच ने बहुत अनंता अर्ण कीता सेवकानों बचा के वैरीयां दनाश कीता फिर माग महिने दा पिछला पाख खाया एतवार वाले देन ने बहुत शोबा पाई एकमदी थेत दिया जद दो कड़ियां रह गईया ताद माता जीतो जीते ग्रया स्पुत्तर ने जनम लेया सेवा करें जोग दाईयां ने जद सुनया तब परसन होके बहुत उत्शायत होया फिर सारे खुश्यां दे वाजे वाज उठे तो पांते बंदुकां आद बहुत शल्खा चलियां खुसरे आके दो हथा नाड तालियां बज़ों दे सन तो ओलते तलियां बहुत वाई दिय सन गा के नच के पौटनी लेंदे सन ताल मला के कुंगुरां दिये वाई नाड रिलों दे सन शिरी सद्गुर जी ने फिर बालग दे नाम बरे विचार की ती वैरी दा सारा दल दूर ही टाल दता पाव हमला करना ए हुसैनी नो दूरों ही टाल दता सी ते किसे होर ने ही उस पुत्रानों वेख्या, दोस पुत्र वेडे विच बड़े प्रसान होके फिर दे सान, जाद पाई दे सान, ता गैने आने खडकन दी सुन्दर वाय उठ दी सी। अनेका रंगा दे वस्तर बणों दे सान, गोटा चमकदा है जिस दी चमक चेतनों पोंदी है। आगे सेरनमों दे हन, माता गुजरी जी ओना नाल बहुत प्यार कर दे हन, वो अपने पोत्यां दी चंगी तरहां पालना कर दे हन, ओना नों इकठ्या करके अपने पास बठों दे हन, ते पर चा के पोजन चिकों दे हन। सो सा संगई जी थे दूसरी रोत्त दा उनन जमाद आएस माप्थंदा है जी, पर सांग सनो दे होई हों या अनेग पुलना चुका दिखे मां बक्षनी जी, दासन वाग्या देओ, वाहिगुरु जी का खाल सा, वाहिगुरु जी की फते। झाल